लड़कियों की फैंटेसी होती है ना कि हमें एक लड़की के साथ मेकआउट मारना है। पता है जब मैंने ये वाला हेयर कट लिया था ना, मैं बहुत ज़्यादा खुश था अपनी लाइफ से, सारी टेंशनें ख़त्म हो गई थी। लेकिन वो कहते हैं ना यार, जब तक इंसान की लाइफ में चुल ना हो वो खुश रह नहीं सकता। बस फिर क्या था, चुल से मिले, मिल के लगा कि यार यही प्यार है और बस दिल बन गया। बाकी अब आठ मंथ हो चुके हैं मुझे बाल ग्रो आउट करते हुए, जब से मतलब छोटे थे तब से लेके आज तक, और ग्रोथ आपके सामने ही है। लेकिन जितना आसान ये दिखता है उतना है नहीं। सो हेलो गबरूज, इसमें लक्ष्य वंस अगेन, एंड आज की वीडियो में बात करते हैं कि क्या क्या स्ट्रगल्स मैंने फेस करे हैं। एंड एक्चुअली मैं एज अ भाई मैं आपको बताऊंगा कि भाई अगर आप ग्रो आउट करने की सोच रहे हो अपने हेयर को, ये सारी दिक्कतें आ सकती हैं। एंड कुछ कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर ये चीज़ें हैं आपके साथ तो बाल मत ग्रो आउट करना। सबसे पहला पॉइंट है कि long hair are not for everyone. देखो अब ये वो वाला टाइम नहीं है जब हम तेरे नाम वाले सलमान खान की तरह लंबे बाल रखेंगे और ट्रेंड में आ जाएंगे। No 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 no, time has changed and आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके बालों की टाइप क्या है एक्चुअली में। सबसे पहला, अगर आपके फ्लैट बाल हैं, बिल्कुल भी उनमें बाउंस नहीं है, या आपको लगता है उनमें वॉल्यूम बिल्कुल भी नहीं आती, ऑल्दो उसके सॉल्यूशंस हैं जो कि हम लोग आगे डिस्कस करेंगे या करते आए हैं इतने टाइम से, बट अगर बिल्कुल भी बाउंस नहीं आता, बाल बिल्कुल सीधे हो जाते हैं और बिखर जाते हैं, उनमें हल्की सी भी वॉल्यूम किसी भी साइड कर लो नहीं आती, लक्ष्य भाई परेशान है, तो मेरी मानो अपने हेयर को ग्रो आउट मत करना। उनको जितना छोटा हो सके अपने फेस के हिसाब से, अपने हेयर टेक्सचर और टाइप के हिसाब से उतना उनको रखना, क्योंकि वो आप सोचोगे कि यार मैं ऐसा लगने वाला हूँ, मैं ग्रीक गॉड टाइप का लगूंगा, बट मेरे हिसाब से जिनके बिल्कुल स्ट्रेट और बिल्कुल चिपके बिल्कुल फ्लैट बाल हैं उनके ऊपर ये हेयर स्टाइल अच्छा नहीं लगता। हाँ, अगर आप एक लड़की हो, इस वीडियो को देख रही हो, तब आपके ऊपर लागू है, बट लड़कों की बात यहाँ पर कुछ अलग आ जाती है। एंड वही बात आ जाती है अगर आपको हेयर थिनिंग हो रही है या हेयर फॉल आप फेस कर रहे हो अपनी यंग एज में, आपके सामने ये चीज़ आ रही है, तब भी आपको long hair नहीं रखने हैं। वो इस वजह से क्योंकि देखो ये सब साइकोलॉजिकल होता है। जैसे ही आप बाल धोगे और देखोगे अपनी you know जहाँ पे भी आपने वॉश करे होंगे अपने हेयर को कि यार इतने सारे बाल, वो एक्चुअली में लंबे बालों की वजह से वो थोड़े फोल्ड होके लगते हैं कि इतनी सारी क्वांटिटी में होता उतना ही है जितना पहले आपको हेयर फॉल हो रखा है। लेकिन अगर आपका ज़्यादा हो रहा है long hair में, कभी कभार अगर आप उनको मेंटेन ना रखो तो हेयर फॉल बढ़ने का चांस बढ़ जाता है। And that's when you know कि आपको long hair रखने की जरूरत नहीं है। कमेंट करके बताना कि क्या आपको हेयर फॉल फेस हो रहा है या हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम्स हो रही है। क्या पता इसके ऊपर हम लोग एक फ्यूचर में वीडियो आपके सामने लाने की कोशिश करें एंड uh, क्या पता आप में से किसी एक को हम लोग साथ ही साथ सॉल्यूशंस भी दे दें। सेकंड पॉइंट आ जाता है कि long hair are not manageable in the mid stage. अब देखो मैंने ना इसके ऊपर एक व्लॉग भी किया है, जब मेरे बाल इतने ज़्यादा लंबे नहीं, से थोड़े से छोटे थे, आप समझ लो कि वो एक ऑकवर्ड स्टेज आ जाती है जब आपको ना पता नहीं होता कि एग्जैक्टली बालों के साथ क्या करना है, एंड उस टाइम पर बाल मैनेजेबल नहीं होते। एक तरह से ना वो टेस्ट होता है कि आपको या तो शॉर्ट हेयर की तरफ जाना है या फिर long hair की तरफ जाना है। आप उस टाइम बीच में फंस जाते हो, ना बंदा इधर का रहता है ना उधर का। तो ये वाली स्टेज पर आपको बस ये चीज़ ध्यान रखनी है कि सबके हेयर टाइप ना अलग तरीके का होता है, सबके टेक्सचर जो बालों का है वो भी अलग तरीके का होता है। एंड साथ ही साथ सबकी मैनेजेबिलिटी, सबका टाइम हर एक बंदे का अलग अलग होता है अपने हिसाब से। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी अगर आप हेयर को ग्रो आउट कर रहे हो कि they are not at all manageable in the mid stage. अब आप स्टार्ट तो यार शुरुआत से ही करोगे ना, चाहे आप गंजे हो चाहे आपके बाल छोटे हैं, तभी से आप स्टार्ट करोगे। ये वाली स्टेज आनी ही आनी है। इसको हम लोग ऐसे नहीं कि हाँ बस पीछे मुड़ गए और बोला चल बाबा अपने आप ही जान, नो, नो, आपको ये कर ही नहीं सकते हो। एंड जब वो ऑकवर्ड स्टेज आ जाती है काफ़ी लोग हार मान जाते हैं और इसमें बाल कटवा लेते हैं। बस ये वो स्टेज है जहाँ पर आपको थोड़ा सा पेशेंस दिखाना अगर आप एक्चुअली में ग्रो आउट करना चाहते हो। ये वाले जो बाल है ना ऐसे फूले हुए लगेंगे और आपको लगेगा यार हम तो यार पोपट लाल लग रहे हैं वो तारक मेहता का उल्टा चश्मा वाले, but still you have to keep the patience. And अगर आप एक्चुअली में देखना चाहते हो आपको अपने आप को उस ग्रीक गॉड लुक में, थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। थर्ड पॉइंट आ जाता है, अगर आप एक प्रोफेशनल हो या फिर आप एक स्टूडेंट हो, आपको long hair रखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है मेरे दोस्त। देखो अगर आप स्टूडेंट हो और इस चैनल को देख रहे हो, ऑब्वियसली काफ़ी स्टूडेंट्स हमारे चैनल को देखते हैं, इंस्पायर होते हैं, कॉन्फिडेंस गेन करते हैं। आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई घर से गालियाँ मत खाना और ये मत बोलना कि लक्ष्य भाई ने ग्रो आउट कर रहे हैं तो हम भी करेंगे। नो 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 नो, मेरे को ऐसे कंधे बंदूक रख के चलाने की आदत मत करो मेरे साथ में, क्योंकि अभी ऐसा होता है। मैं आपको साफ सीधे एक बात बताता हूँ, long hair में चाहिए टाइम मैनेजमेंट, long hair में चाहिए उसकी प्रॉपर hair care. अगर आप ये चीज़ अपनी स्टडीज़ के साथ भी मेंटेन कर सकते हो और जितनी भी आपकी चीज़ें अपनी डेवलपमेंट की स्टेज में ये सब मेंटेन कर सकते हो, तब आप you know you can go for long hair. लेकिन अगर आपको हल्का सा भी लगता है कि ये बीच में कहीं ना कहीं आएगा और मैं इसको मेंटेन नहीं कर सकता, क्योंकि काफ़ी लोग यार अपने तरीके से जीते हैं, काफ़ी लोग अलग अलग you know life style को जीते हैं। मैंने ऐसे लोग भी देखे जो मेरे उस टाइम पर long hair रखा करते थे और फिर भी बढ़िया अपने मार्क्स वार्क्स लेके आते थे। तो अगर आप उन बच्चों में से हो, गो फॉर इट. लेकिन मेरे कंधे में बंदूक रख के चलाएंगे, जैसे कि मैंने आपको बोला, ज़रूरत है नहीं कि हाँ लक्ष्य भाई ने बोला तो बस। और दूसरी बात आ जाती है अगर आप प्रोफेशनल हो, देखो आपकी तो बेचारों की वैसे ही <laughs> ऐसी तैसी क्या क्या ही करोगे जितना भी बोलो, क्योंकि आप जहाँ भी जाओ, ऑफिस में जाओ, आपकी या तो सैलरी कट हो जाएगी इस चक्कर में, तो मैं नहीं चाहता कि आपके साथ ऐसा हो। हाँ मैं मानता हूँ कि लड़कों के बाल बचपन से इतने लंबे नहीं होते और हर एक बंदा इस दुनिया में, जैसे लड़कियों की फैंटेसी होती है ना कि हमें एक लड़की के साथ मेकआउट मारना है, उस तरीके की लड़कों की फैंटेसी होती है कि हमें अपने आप को उस एक you know लंबे बालों में अपने आप को देखना है। मैं समझ रहा हूँ क्योंकि मेरी भी वो थी एक तरह से। आपको थोड़ा सा you know अगर आप अपने खुद का फ्रीलांस करते हो, खुद का बिजनेस करते हो या you are your own boss, तब आपको ये सब दिक्कतें नहीं आएंगी। बट लेकिन हाँ, अगर आप इसको अच्छे तरीके से रख सकते हो, ऑकवर्ड स्टेज में भी मैनेज कर सकते हो, एंड साथ ही साथ जब ये प्रॉपर लंबे हो जाते हैं तब एक मैन बन बना के रखते हो, वो एक प्रोफेशनल साइड का एक हेयर स्टाइल है जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। एंड you know आजकल जो एच आर्स हैं, शेफ्स हैं, वो ज़्यादातर इस तरीके के हेयर स्टाइल रखते हैं। वो अपनी ज़िंदगी भी जी रहे हैं शौक से और मज़े भी कर रहे हैं अपने हेयर के साथ। फोर्थ पॉइंट आ जाता है कि आपको long hair रखने की ज़रूरत नहीं है if you can not and you do not care for your hair and आप प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं करते। देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इस स्टेज में आपके बालों को केयर करना एंड यहाँ पर होता है भाई इंटेंसिव प्रोडक्ट्स का यूज़। बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपके बालों में लगेंगे अगर आपको उनको प्रॉपर मेंटेन करके रखना है, प्रॉपर शाइन चाहिए, लशियस long hair चाहिए जिसको हम बोलते हैं आम भाषा में, उसके लिए आपको काफ़ी प्रोडक्ट्स रेगुलर बेसिस पे यूज़ करने पड़ेंगे। अब देखो काफ़ी लोगों के जैसे बालों में शाइन नहीं आती, काफ़ी लोगों के बालों में you know वैसी रफनेस नहीं जाती, उनको कंडीशनिंग चाहिए होती है, काफ़ी के इतने ऑयली रहते हैं कि उनको कंडीशनिंग से इतना नफरत होती है सुनने में। यहीं पर आपको एक चीज़ और देखनी है कि आपके बालों का टेक्सचर कैसा है, क्या उसमें बाउंस आ रहा है, तभी वो प्रॉपरली अच्छे लगने वाले हैं। और अगर आती है बात टेक्सचर और बाउंस की, तो the king of hair products and king of hair styling clays, the Leocor Fang hair styling clay is here to help you out. Long hair में इसको मैं भी यूज़ करता हूँ कभी कभी, जब मेरे को ना बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके का हेयर स्टाइल चाहिए होता है, मैं इसको रिवर्स साइड में करके अपने अच्छे तरीके से इसमें अपनी फैंग लगा लेता हूँ और वो प्रॉपर टेक्सचर देखने को जो मिलता है ना बालों में, लंबे बालों में खास करके, मज़ेदार होता है। तो you should try it out, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये जो प्रोडक्ट है ना, best selling product of Leocor है। अभी सेल भी चल रही है तो आपको शायद डिस्काउंट पे भी देखने को मिल सकता है। एंड अब आपको मैं बताना चाहता हूँ, एक खुशखबरी है सभी लोगों के लिए कि अमेजॉन प्राइम का बैज मिल चुका है Leocor के प्रोडक्ट्स को, तो आप मुझे कॉन्ग्रेचुलेट कर सकते हो कमेंट सेक्शन में। I would love to see and reply to all of you. इस प्रोडक्ट के अंदर ना पर्टिकुलरली इतना ज़्यादा क्यों मतलब लोग इसको ले रहे हैं, जस्ट because इसमें केराटिन है, बायोटिन है, विटामिन्स हैं एंड बहुत अच्छे तरीके से इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो इस तरीके से डाल रखे हैं कि आपके बालों की केयर ज़्यादा होगी एंड you know उनको जो डैमेज आपको मिलता है यूजुअली जो चीप प्रोडक्ट से मिलता है, जो सौ दो सौ रुपये प्रोडक्ट्स होते हैं, उनसे अच्छा इसके साथ आपको मिलने वाला है। एक प्रीमियम प्रोडक्ट है, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, वहां से जाके आप इसको खरीद सकते हो and spread the word about Leocor because we are not coming slow. Fifth and last point आ जाता है, आपको long hair रखने की ज़रूरत नहीं है अगर आप इजीली इरिटेट हो जाते हो लंबे बालों से और उनके हेयर फॉल से। अब देखो आपको एक सच बता देता हूँ मैं, मेरे व्लॉग्स को अगर आप रेगुलरली फॉलो करते हो ना, यहाँ पे मेरा व्लॉग चैनल हो, नीचे लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, वहाँ पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हो। वहाँ पे मैं प्रॉपर अपनी सारी गाथाएं बता देता हूँ, सब चीज़ें बता देता हूँ कि क्या क्या रोज़ की हो रही है। अब एक चीज़ ध्यान रखना कि आपको अगर हल्की सी भी इरिटेशन होती है ना अपने बालों को देखकर, हर जगह बाल गिरे हुए हैं, आप ग्रो आउट मत करना। ये मेरे साथ फेस हुआ है, मेरे जो फ्रेंड्स हैं जिन्होंने लंबे बाल रखे हैं उनके साथ हुआ है, जबकि मेरी इतनी इंटेंसिव hair care है उसके बावजूद भी आपको कभी ना कभी ना बालों के गुच्छे देखने को मिलेंगे आपके घर में, आपके पिलो के ऊपर जब आप नहा रहे हो तब। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना एंड घबराने की बात नहीं है कि हेयर फॉल हो रहा है, these are just normal hair falling from your scalp जिनकी जरूरत आपके अब स्कैल्प को नहीं है। इस तरीके से समझ के चलो। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया, hair care अगर आप अच्छी रखोगे आपको कुछ भी जरूरत नहीं है कि हाँ सोचने की मेरे बाल खराब हो जाएंगे या कुछ भी। Long hair look sexy, देखो मैं अभी और ज्यादा इनको बढ़ाऊंगा एंड मेरा गोल जो है जब तक वो अचीव नहीं होता, जो मेरे दिमाग में, जब तक मैं अपने आप को उस तरीके से नहीं देख लेता, शायद मैं you know अपने आप की वो जो इमेज है उस पर अभी खरा नहीं उतरूंगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। एंड अगर आप इस जर्नी में मेरे साथ हो तो अपनी फोटो मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर भेजना, मैं देखना चाहूँगा कि आप लोगों ने कितने हेयर ग्रो आउट कर लिए। तो ये थी पांच ऐसी बातें जो रॉ मैंने आप लोगों के सामने बिल्कुल रख दी, जो मैंने एक्चुअल में फेस करी है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है या कुछ और प्रॉब्लम्स आ रही है long hair में, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि शायद क्या पता लोगों को भला हो एंड उसको मैं अगले वीडियो में कवर भी करने की कोशिश करूंगा। तो बस ये थी आज की video. Do follow me on Instagram and subscribe to my vlog channel LakshayThakurr. आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। So till the next time, stay sexy, stay stylish, Urban Gabru out. Leocor links in the description. Bye.
Style की फिक्र तू, आया अर्बन गबरू, ना कर स्टाइल की फिक्र तू, समझा?